जय श्री कृष्णा दोस्तों, BS Sharma family में आपका स्वागत है। दोस्तों, जब भी हमारे जीवन में कुछ अच्छा होने वाला होता है या हमारी कोई इच्छा पूरी होने वाली होती है तो ईश्वर हमें कोई ना कोई संकेत यानी शुभ संकेत अवश्य ही देता है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि ईश्वर जब हमारी इच्छा पूरी होने वाली होती है तो वो कौन से संकेत हमें दिखाई देते हैं। और स्वप्न शास्त्र के अनुसार दोस्तों, अगर आपको रात के देखिए आठ बजे से लेकर अगर ग्यारह बजे तक स्वप्न आता है तो माना जाता है कि आपकी जो इच्छा है वो साल भर में पूरी होगी। दोस्तों, ऐसे ही अगर आपको रात के ग्यारह बजे से लेकर दो बजे तक कोई स्वप्न आता है तो आपकी जो इच्छा है वो छः महीने के अंदर पूरी होने वाली है। ऐसे ही दोस्तों, अगर आपको दो बजे के यानी रात के दो बजे से लेकर साढ़े तीन बजे तक कोई स्वप्न आता है तो आपकी जो इच्छा है वो तीन महीने के अंदर पूरी होने वाली है। अगर आपको ब्रह्म मुहूर्त में यानी साढ़े तीन बजे से लेकर सूर्य उदय होने तक यानी छः बजे तक अगर आपको कोई स्वप्न आता है, शुभ संकेत आपको दिखाई देता है, तो आपकी जो इच्छा है वो दस दिन में पूरी होने वाली है। तो दोस्तों, आज हम आपको ऐसे ही शुभ संकेत के बारे में जानकारी दे रहे हैं। आपकी कोई भी इच्छा है, कोई भी आप उपाय कर रहे हैं, कोई भी आपकी मनोकामना अधूरी रह गई है, अगर आपकी जो इच्छा है, हमारी कोई देखिए मनोकामना जब पूरी होने वाली होती है तो ईश्वर हमें ये शुभ संकेत अवश्य ही मतलब स्वप्न में दिखाई देते हैं। दोस्तों, उन शुभ संकेतों को जानने से पहले अगर अभी तक आपने BS Sharma family channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब अवश्य ही कर लें, बगल में बेल आइकन को दबा दें जिससे मेरी आने वाली सभी लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको केवल शुभ संकेतों की जानकारी दे रहे हैं। ये शुभ संकेत अगर आपको दिखाई देते हैं तो आपकी कोई भी इच्छा है, चाहे वो धन से संबंधित है, संतान से, पुत्र से, या कोई भी अगर आपकी इच्छा है तो वो शीघ्र ही पूरी होने वाली है। दोस्तों, अगर आप स्वप्न में अंगूठी पहनते हुए देखते हैं या आम का वृक्ष आपको दिखाई देता है, अगर आप इमारत बनते हुए देखते हैं या फिर इमली खाना, यह बहुत ही शुभ संकेत माने जाते हैं। ऐसे ही अगर आप स्वप्न में अपने आप को कंघी करते हुए देखते हैं या आपको स्वप्न में काला सांप दिखाई देता है या अगर आपको किला बनता दिखाई देता है, या अपने आप को आप चावल खाते हुए देखते हैं। स्वप्न में गुरु को देखना बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है। ऐसे ही अगर आप अपने स्वप्न में कुत्ता देखते हैं तो यह बहुत ही शुभ माना जाता है। ऐसे ही अगर आप स्वप्न में छिपकली को देखते हैं तो यह भी बहुत ही शुभ संकेत है। छाता देखना, डाकिया देखना, यानी आप किसी पोस्टमैन को देखते हैं तो आपको शीघ्र ही शुभ समाचार मिलने वाला है। स्वप्न में तीरथ दिखाई देना, तोता देखना, दूध पीते हुए देखना, दान करते हुए देखना, स्वप्न में भरी हुई दुकान देखना, देवी देवता के दर्शन होना, धोबी को देखना, धार्मिक कार्य करते हुए देखना, नदी का पानी देखना या नदी का पानी पीते हुए देखना, स्वप्न में पहाड़ देखना, पपीता देखना, पुजारी को देखना और अपने कोई पूर्वज देखना बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है। ऐसे ही अगर आप स्वप्न में बारिश होते हुए देखते हैं तो यह भी बहुत ही शुभ संकेत माना जाता है। फकीर को देखना, स्वप्न में बहन को देखना बहुत ही शुभ माना जाता है। ऐसे ही अगर आप कोई हरा भरा बाग बगीचा देखते हैं तो बहुत ही शुभ है। मछली को देखना, माली को देखना, मंदिर देखना या रोटी खाते हुए देखना, स्वप्न में रसोई घर देखना, हरी भरी फुलवारी देखना, सागर देखना, शमशान घाट देखना, विमान देखना, राख देखना, यह बहुत ही शुभ संकेत माने जाते हैं। दोस्तों, ये बहुत से हमने आपको शुभ संकेत बताए हैं। अगर आपको स्वप्न में ये दिखाई देते हैं तो शीघ्र ही आपकी कोई मनोकामना पूरी होने वाली है। दोस्तों, ये ज्योतिष शास्त्र के अनुसार हमने आपको शुभ संकेत बताए हैं। अगर आपको हमारी जानकारी वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक अवश्य ही करें। आप सभी को जय श्री कृष्णा।